Hey everyone, good morning, Radhe Radhe आप सभी को। और आप सब कैसे हो या मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो आज मैं बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनाने वाली हूँ, टेस्टी खिचड़ी बनाने वाली हूँ। तो अगर आपको थोड़ा सा भी कुछ भी अच्छा लगे आज की रेसिपी में तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और लाइक और शेयर ज़रूर करना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ली है बड़ी, जो सोया बड़ी होती हैं वह ली हैं और थोड़ी देर गलाने रख दी थी। और गलाने के बाद देखा ना आपने कितनी सारी बड़ी बड़ी हो रही हैं, इसलिए थोड़ा सा मैंने कट कर लिया है। छोटी बड़ी मेरे पास नहीं थी इसलिए उनको थोड़ा सा बीच में से कट कर लिया है। और यहाँ पर अब मैंने चढ़ा दिया है कुकर। और यहाँ पर आज हम खिचड़ी बनाएंगे देसी घी में। और देसी घी थोड़ा सा गर्म होने के बाद यहाँ पर जीरा डाल देना है। अगर आप हींग डालना चाहें तो इसमें हल्का सा हींग भी डाल सकते हैं। और तीन चार यहाँ पर लिए हरी मिर्च और बन प्याज, इसको बारीक कट कर लिया है और मिर्च को थोड़ा सा बड़ा रखा है। और ये मिर्ची ना बहुत तीखी है तो रेड मिर्च मुझे बिल्कुल भी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसमें। तो चलिए यहाँ पर थोड़ा सा मिर्च और प्याज को भून लिया है। अब इसमें हमें डालना है जो भी हमें सब्जियाँ इसमें यूज करना है वो सारी सब्जियाँ डाल देना है। तो यहाँ पर मैंने एक आलू लिया था और ये थोड़ा सा सोया बड़ी ली थी और यहाँ पर गाजर ले ली थी और मटर लिया है मैंने यहाँ पर। अगर आपके पास और भी सब्जियाँ हैं या फिर और भी कोई जैसे गोभी बीन्स वगैरह पसंद करते हैं तो वो भी आप डाल सकते हैं। और ये देखिए कितना कलरफुल लग रहा है और जब देखने में ही इतना कलरफुल लग रहा है तो मानिए, यकीन मानिए कि खाने में ये कितना टेस्टी होगा। तो ये देखिए इनको भी अच्छे से दो मिनट के लिए हल्के से सौटे कर लेना है। और उसके बाद यहाँ पर लिया है दलिया, गेहूं का दलिया, और ये चावल टुकड़ी वाले चावल लेना है यहाँ पर। और दाल ली है तुअर दाल और थोड़ी सी मूंग की दाल। और यहाँ पर और भी कोई दाल डालना चाहें आप तो वो भी ऐड कर सकते हैं। और चावल को टुकड़ी वाला इसलिए लिया है क्योंकि जब ये पकेगा नहीं तो टुकड़ी वाला चावल काफ़ी अच्छा लगता है इस खिचड़ी में। और यहाँ पर गेहूं का दलिया भी लिया है, इसे भी डालने से बहुत ही टेस्टी हमारी खिचड़ी बनती है और पौष्टिक से भरी हुई होती है, प्रोटीन से भरी हुई होती है। ये देखिए तो इन सभी दाल चावलों को धोकर डाल दिया है। और अब इसमें हमें डालना है नमक और लहसुन। इसके अलावा कोई भी मसाले नहीं डालना है। अगर कोई ज़्यादा मसाले डालते हैं तो बस वो ही है, खूब सारा मसाला अनहेल्दी थोड़ा हो जाता है, इसलिए नॉर्मल बेसिक से मसाले यहाँ पे लिए हैं खूब सारी सब्जियों के साथ। तो टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर मैंने नमक डाल दिया है, हल्दी डाल दी है। और यहाँ पर हमें थोड़ा सा रोस्ट कर लेना है, मसाले अच्छे से भुन जाएं। उसके बाद हमें पानी डाल देना है। और पानी हमें इतना डालना है जितनी ये पूरी सब्जी चावल वगैरह हो रहे हैं उससे तीन गुना पानी हमें लगभग डालना है, क्योंकि तभी हमारी परफेक्ट खिचड़ी बनके रेडी हो पाएगी। अगर कम डालते हैं, अगर आपको लग रहा है थोड़ा सा कम रह गया है पानी, तो बाद में खिचड़ी बनने के बाद थोड़ा सा गर्म पानी डाल के दो मिनट उबाल लेना है और फिर हमारी खिचड़ी बन जाएगी। लेकिन यहाँ पर स्टार्टिंग में ही मैंने तीन गुना पानी डाल दिया है तो बिल्कुल परफेक्ट खिचड़ी बन के रेडी हुई थी। ना तो ज़्यादा पतली थी और ना ही ज़्यादा गाढ़ी थी। तो ये देखिए इस तरह से हमारी खिचड़ी में पानी डल गया है और इसे बिसल आने लग, बिसल लगा लेना है। और इसमें कम से कम तीन से चार विसल लगाइए तभी परफेक्ट एकदम मिक्स जैसा हो जाता है ना, तभी अच्छी लगती है खिचड़ी। और जब तक हमारी बिसल लग रही थी तब तक सोचा कि यहाँ पर हमारी ऑयल ऑयल की कैन रखी थी तो उसको ट्रांसफ़र करना था दूसरी कैन में, क्योंकि जो पिछले वाली जो कैन है ना वो काफ़ी गंदी हो रही थी, क्योंकि डायरेक्ट उसमें ही हमारा ऑयल भर के आया था। जो गाँव का देसी सरसों का तेल होता है वह तेल था, तो इसे साफ़ कैन में ट्रांसफ़र करना था। और जब तक हमारा उधर सीटी लग रहा था कुकर में खिचड़ी बनने बन रही थी। तो इसी तरह से जब भी हमें कोई काम करना होता है तो पहले खाना चढ़ा दीजिए, इस तरह का खाना होता है, और उसके बाद आप आराम से थोड़ा छोटा मोटा काम कर सकते हैं। तो चलिए जब तक हमारी खिचड़ी बन भी चुकी थी, बिसल निकल चुकी थी, बस थोड़ी सी बिसल रह गई थी। अनाया को चाहिए थी जल्दी खिचड़ी खाने को, तो इसलिए थोड़ा सा निकाल लिया था उसको। और ये देखिए कितनी परफेक्ट हमारी आ, बन चुकी है खिचड़ी। ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है, कितनी कलरफुल लग रही है और एकदम से परफेक्ट बनी है, ना ही कोई ज़्यादा गाढ़ी है और ना ही ज़्यादा पतली। अब इसे ऊपर से आप इसमें घी डाल लीजिए या फिर बटर वगैरह डाल के खा सकते हैं। और कितनी कलरफुल लग रही है। इससे बच्चों के साथ में क्या होता है, सब्जियां नहीं खाते हैं तो बच्चे इसके साथ में सब्जियां भी खा लेंगे और उनको प्रोटीन भी भरपूर मिल जाएगा इससे। तो ये देखिए कितना मस्त हमारी खिचड़ी बन के रेडी हो चुकी है। तो आज की ये खिचड़ी दोस्तों आपको कैसी लग रही है ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और पहली बार आए हैं चैनल पर, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट सब्सक्राइब करके सपोर्ट करिए, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने खिचड़ी को निकाल लिया है, परोस लिया है। अब इसमें क्या करना है, यहाँ पर मैंने घी लिया है। आप बटर डालना चाहें तो बटर भी ले सकते हैं, वरना देसी घी लीजिए। देसी घी के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और रेसिपी के साथ। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबा देना, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहें।